फ्रेंड्स नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से। फ्रेंड्स, दो दिनों बैंक स्ट्राइक 15, 16, 17 तारीख को जीआईसी का, 18 को LIC का। इसी बीच 16 तारीख को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक कैबिनेट डिसीजन की ब्रीफ कर रही थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और उन्होंने ये बताया कि सरकार ने डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन का गठन की हरी झंडी दी है। कैबिनेट डिसीजन में वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार ने इंफ्रा सेक्टर के लिए नेशनल बैंक को मंजूरी दी है। नेशनल बैंक के लिए पेडअप कैपिटल के रूप में रुपीस ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ की मंजूरी मिली है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बुनियादी ढांचा क्षेत्र की परियोजनाओं को लॉन्ग टर्म लोन देने के लिए एक नया डेवलपमेंट फाइनेंस गठित करने के संबंधी विधेयक के मसौदे को मंगलवार को मंजूरी दी। वित्त मंत्री ने बताया कि 21-22 के बजट में इस परियोजना को लॉन्ग टर्म लोन देने वाला एक नया डेवलपमेंट फाइनेंस गठित करने संबंधी विधेयक के मसौदे को हमने मंजूरी दी है। सरकार ने इस नए संस्थान के लिए रुपीस ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ की पूंजी का प्रस्ताव किया है। मंत्रिमंडल के बैठक के फैसले की जानकारी देते हुए सीतारमण ने कहा कि कैबिनेट DFI के गठन के लिए मंजूरी दी है। इससे दीर्घकालीन कर्ज की उपलब्धता बढ़ाने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि प्रस्ताव DFI में 50 फीसदी डायरेक्टर वो गैर सरकारी होंगे। फ्रेंड्स, इन्हीं कैबिनेट ब्रीफ के ब्रीफिंग के समय कुछ पत्रकारों ने इस बात के लिए वित्त मंत्री से पूछा कि जो बैंक स्ट्राइक हो रहा है इसके बारे में आपका क्या कहना है और आप क्या कहना चाहती हैं। एफएम थोड़ा इरिटेट होते हुए कहा कि अभी पहले आप इस इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक के बारे में बात करें, फिर उसके बाद मैं आपको जवाब देती हूँ। और फिर उन्होंने जवाब दिया, वही रटा रटाया जवाब जो वित्त मंत्री बजट स्पीच के बाद से दे रही हैं। हमें बड़ा बैंक चाहिए, हम पब्लिक सेक्टर बैंक की आवश्यकता है, we can not ignore the importance of public sector bank, लेकिन हम प्राइवेट करेंगे। सब कुछ अच्छा है, सब कुछ होन अच्छा हो रहा है, फिर भी हम प्राइवेटाइजेशन करेंगे। ये उनका, ये गवर्नमेंट का एडामेंट रुख है। यानी कि दो दिन स्ट्राइक के बाद अगले दो दिन स्ट्राइक होने वाले हैं, उन सबके बिना परवाह सरकार का एक कहना है कि हम प्राइवेटाइजेशन करेंगे। उन्होंने ये बात और जरूर स्पष्ट किया कि हम सारे बैंक प्राइवेटाइज नहीं करेंगे।
लेकिन जो दो बैंक का डिसीजन उन्होंने लिया है वो प्राइवेटाइज करेंगी बिसाइड्स आईडीबीआई। फिर यहाँ पे बात आती है, उनका कहना था कि कुछ बैंक ऐसे हैं जो अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, they are not collecting gathering the equity नहीं कर पा रहे हैं, लोगों की आकांक्षाओं पे सही नहीं उतर रहे हैं, उन बैंकों को हम प्राइवेटाइज करेंगे। फ्रेंड्स, दो बातें यहाँ पे आती हैं। हाँ, उन्होंने ये भी कहा कि हम एम्प्लॉइज के हितों को ध्यान में रखेंगे, उनकी सैलरी के, उनके पर्स के और जो रिटायर्ड एम्प्लॉइज जो हैं उनके पेंशन के बारे में ध्यान रखेंगे और उनका कोई अहित नहीं होगा। ये कितना सच होता है ये आने वाला समय बताएगा, क्योंकि इसी Cabinet Decision में एक डिसीजन सरकार ने और लिया कि handloom, handicraft and handloom crafts corporation of India HHIF उसको बंद करने की मंजूरी दी और उसमें केवल परमानेंट एम्प्लॉई जो हैं वो 59 परमानेंट एम्प्लॉई हैं, दो मैनेजमेंट ट्रेनी हैं। और गवर्नमेंट ने कहा कि हम इन्हें बीआरएस का पूरा लाभ देंगे। जब केवल टोटल इकसठ एम्प्लॉई को गवर्नमेंट कहीं एकोमोडेट नहीं कर पा रही है, उनको वीआरएस देने के बारे में सोच रही है, तो क्या after privatisation when ownership will be changed, उस समय क्या गवर्नमेंट जो एम्प्लॉई उस बैंक में हैं उनके सिक्योरिटी की गारंटी, उनके एम्प्लॉयमेंट की सिक्योरिटी की गारंटी कैसे दे पाएगी? पहले वीआरएस आएगा, फिर सीआरएस आएगा, फिर ट्रांसफर होगा और अल्टीमेटली एम्प्लॉइज परेशान होके या तो नौकरी छोड़ देगा या जिल्लत की जिंदगी जिएगा। गवर्नमेंट के किसी भी कमिटमेंट पे विश्वास करना थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन जो प्रेजेंट सर्कमस्टांसेज है जिसमें गवर्नमेंट ने एम्प्लॉइज के स्ट्राइक के बाद भी कोई अपना रुख पॉजिटिव नहीं दिखाया है, ऐसे में हम एम्प्लॉइज से सिक्योरिटी के, एम्प्लॉइज के सर्विस सिक्योरिटी के बारे में केवल सरकारी इस बात को केवल मान लेंगे, क्या करता है क्या होता है इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। फ्रेंड्स, इसी समय लोकसभा में वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि LIC विनय सवाल पर जवाब देते हुए उन्होंने कहा, वित्त राज्य मंत्री ने कहा हम सिर्फ एक आईपीओ ला रहे हैं, शेयर कम करने की सीमा अभी तय नहीं है। उन्होंने कहा कि प्रस्तावित आईपीओ के कारण LIC में किसी की भी नौकरी नहीं जाएगी और LIC को हम Privatise करने नहीं जा रहे हैं, केवल हम आईपीओ ला रहे हैं। उन्होंने कहा कि वर्ष सत्रह अठारह में बीमाकर्ता ने 48,436 करोड़ रुपए का सरप्लस पैदा किया था, जिसमें 46,014 करोड़ रुपए पॉलिसी धारक के साथ और 2,421 करोड़ रुपए सरकार के साझा किए गए थे। वर्ष 19-20 में भी 53,954 करोड़ का सरप्लस जनरेट हुआ था, जिसमें 51,257 करोड़ रुपए पॉलिसी धारक को और बाकी 2,697 करोड़ सरकार को दिया गया था। उन्होंने साफ साफ क्लियर किया कि LIC का कोई प्राइवेटाइजेशन नहीं होगा और उनके एम्प्लॉइज को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी और न उनकी नौकरी जाने की कोई खतरा है। हम केवल वित्त मंत्री अथवा राज्य वित्त मंत्री के वादों पे बातों को मान सकते हैं। क्या होता है भविष्य में इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। इसके अलावा देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक एसबीआई पर आरबीआई ने 2 करोड़ का जुर्माना लगाया है। आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ने कहा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कर्मचारियों को कमीशन के रूप में पारिश्रमिक भुगतान संबंधी गाइडलाइन को अनदेखी किया है, जिसके कारण एसबीआई पे 2 करोड़ का जुर्माना लगाया गया है। ये जुर्माना बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के तहत लगाया गया है, क्योंकि रिजर्व स्टेट बैंक ने अपने सफाई में ऐसे दस्तावेज प्रस्तुत नहीं कर पाए जिससे ये लगा हो कि उन्होंने नियमों का उल्लंघन किया हो। इसीलिए ये साबित हुआ कि ये नियमों का उल्लंघन किया गया है, जिसकी वजह से आरबीआई ने इन पे 2 करोड़ का जुर्माना लगाया है। फ्रेंड्स, हम अब ये आसमानित हो रहे हैं कि बैंक प्राइवेटाइजेशन होना करीब करीब सुनिश्चित है, क्योंकि गवर्नमेंट का जो रुख है वो एकदम साफ है। अब बात ये उठती है कि कौन से वो 2 बैंक होंगे जिसको सरकार अभी चयन नहीं कर पाई है और ना अभी उनके पास कोई सा क्राइटेरिया है, क्योंकि वित्त मंत्री का एक ही जवाब बार-बार देना कुछ समझ में नहीं आता है कि वो क्या करना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट अपडेट के साथ आपसे फिर मिलेंगे। तब तक खुश रहिए, एंजॉय करिए। Thank you friends.